सो KNR में चार्ट के ऊपर काफ़ी वीकनेस हमें देखने को मिल रही है और स्टॉक्स ने हायर लेवल से काफ़ी नीचे आ चुका है। रिसेंटली ही अगर मैं देखता हूँ KNR को तो रिसेंटली ही स्टॉक के अंदर के कुछ 16% के आसपास का फॉल हमें देखने को मिल रहा है। सो आने वाले दिनों में यहाँ पर जिस तरह से टू हंड्रेड एंड थर्टी फाइव रुपीज़ आज का लो दिख रहा है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर ये लेवल है मेरा LOC line of control है, राइट, इस लेवल के नीचे अगर सस्टेन करना चालू कर दिया तो फिर स्टॉक के अंदर और भी पिटाई हो सकती है। और हायर टाइम फ्रेम पे मैं क्लियरली देख रहा हूँ कि स्टॉक्स ने हायर लेवल्स पे सस्टेन नहीं किया है। 275, 280 के ऊपर कंटिन्यूस स्टॉक्स ने सस्टेन नहीं किया है और उसी की वजह से यहाँ पर हमें सेलिंग आता हुआ देखने को मिल रहा है। अब मैंने बताया कि 235 बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है और आज का लो भी करीबन उसी के आसपास है, 235.10 क्लोजिंग है 235.70। सो 235 के नीचे अगर ये सस्टेन करना चालू करता है तो फिर आपको ब्रेक डाउन होता हुआ देखने को मिलेगा और स्टॉक के अंदर 210 तक के लोअर डोर ओपन होते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। सो मेरे हिसाब से अगर लॉन्ग पोजीशन इसके अंदर बनाना है तो मेरे हिसाब से आप लोगों को वेट करना चाहिए और जब तक two hundred and forty five rupees closing basis के ऊपर सस्टेन नहीं करता है, क्लोजिंग नहीं देता है, तब तक लॉन्ग बनाने का सोचना नहीं चाहिए। सो KNR कंस्ट्रक्शन में अगर बहुत ही शॉर्ट टर्म के लिए अगर आपको प्ले करना है तो टू हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव रुपीज़ के ऊपर एक बार सस्टेन होने दीजिए, उसके बाद बाइंग कीजिएगा। और जिन लोगों को बहुत ही लॉन्ग टर्म के लिए, काफ़ी लॉन्ग टर्म के लिए अगर लेना है तो उन लोगों के लिए कंफर्मेशन लेवल है टू हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज़। जब तक टू हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर नहीं निकलता है स्टॉक, आप इसके अंदर कुछ भी मत कीजिए क्योंकि आपको गेन नहीं होगा, ठीक है। तो जिस तरह से बताया है KNR कंस्ट्रक्शन में, उसी तरह से आप लोग काम कीजिएगा, ज़रूर से आप लोगों को फ़ायदा होगा। और प्राइस एक्शन ज़रूर से देखिएगा कि मेरे लेवल्स के ऊपर प्राइस एक्शन कैसा होता है।